दोस्तों, अगर आप भी यूज करते हो realme C sixty seven five G का फ़ोन तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाली है। इस वीडियो में आपको बताएंगे आप अपने realme C sixty seven five G के फ़ोन में दोस्तों home screen mode को चेंज कैसे करेंगे। drawer mode अप्लाई करना है। drawer mode में क्या होता है, नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे तो सारे एप्लीकेशन जिस तरीके से मेरे फ़ोन में दिखा रहा है आपके भी फ़ोन में दिखाएगा। इसको अप्लाई करना है या स्टैंडर्ड मोड, तो सबसे पहले फ़ोन के सेटिंग में आओ। सेटिंग में आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको मिलता है। थोड़ा सा नीचे आ जाओ, यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है home screen and lock screen नाम से, आप इस पर क्लिक कर दो। इस ऑप्शन पे जैसे क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब आप लोगों को सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिलता है home screen mode नाम से, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे इस ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर देते हो दोस्तों, आप ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जब स्टैंडर्ड मोड अप्लाई रहेगा तो सारे एप्लीकेशन home screen पे सिर्फ दिखाई देंगे, और drawer mode पे क्लिक करेंगे, नीचे अप्लाई का ऑप्शन इस पर क्लिक कर देंगे और स्विच पर क्लिक कर देंगे, हमारे फ़ोन में drawer mode अप्लाई हो जाएगा, जैसा कि मैंने आपको अपने फ़ोन में दिखाया था। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें।